दुनिया की उभरती महाशक्ति के तौर पर भारत लगातार सैन्यक्षमताओं को बढ़ाने पर काम कर रहा है इसी क्रम में इंडियन नेवी को एक साइलेंट किलर सैंट शार्क मिल गई है दरसल नौसेना प्रमुक एड्मिरल आर हरी कुमार की मौजूदगी में कलवारी श्रेणी की पाचवी सबमरीन आइनस वागीर को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया गौर्टलब है कि चीन के नापाख मनसूबों को देखते हुए भारत सीमा सुरक्षा व्यवस्था को अभेध्य बनाने की तैयारी कर रहा है ऐसे में आइनस वागीर कई मायनों में खास है वागीर को नौसेना में शामिल करने के दौरान नौसेना प्रमुख एड्मिरल आर हरी कुमार ने कहा कि आइनस वागीर हिंद महासागर में अपने साहस का परिचर देते हुए शौर्य गाथा लिखेगी और पूरे समर्पन के साथ भारत की सेवा करेगी अर्सवेल वागीर शाल ने को जैसे में अट्सोंपन की तरिए लिखेगी चाहर के लिखे अगा लिखेगीर चाहर लिखा है विखेगीर लिखेपित बादेल की सन्थेर अगिपक्ति अडेग्यों का इड़ीव और ये संधूर्य को यजफा है वागीर टेट अटे आर वागीर को फ्रांस की नेवल ग्रूप कमपनी के साथ मिलकर, मुंबई के मजगाओं डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने बनाया है, इसे एंटी सबमरीन युद्ध, हूफिया सूशना जुटाने, समुद्र में बारूदी सुरंग बिछाने और सर्विलांस के काम में इस्तिमाल किया जा सकता है, इस समुद्र को समुद्र के तट पर और मध्य समुद्र दोनों जगह तैनात किया जा सकता है, इतना ही नहीं, डीजल इलेक्ट्रिक क्लास की सबमरीन आयनस वागीर, समुद्र में 37 किलो मीटर प्रतिगंटे की रफ्तार से चल सकती है, ये समुद्र की सतह पर एक बार में 12,000 किलो मीटर का सफर तै कर सकती है, त जगातार 50 दिन तक समुद्र के भीतर रह सकती है, दोसरी और इस सबमरीन की खास बात ये भी है कि ये बेहत खामोशी के साथ अपने मिशन को अंजाम देती है, यही वज़ा है कि इसे साइलेंट किलर कहा जा रहा है, ये सबमरीन स्टील्स टकनीक से लास है, जिसके चलते र की आईनेस वागीर कलावरी क्लास की पाँच भी सबमरीन है, प्रोजेक्ट 75 के तहट पहली सबमरीन आईनेस कलवरी को भारतिय नौसेना ने दिसमबर 2017, दूसरी सबमरीन आईनेस खंडेरी को सितमबर 2019 में, तीसरी सबमरीन आईनेस करंच को मार्स 2021 और चौथी आईनेस वे पे जाने की उम्मीद है, फिलहाल हिंद बहा सागर में चीन की चुनावती से निपटने के लिए ये सबमरीन काफी एहम साबित हो सकती है, इस साइलेंच किलर सबमरीन वागीर के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताए, देश और दुनिय करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले